नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। देख सकते हैं शिक्षक नियुक्ति परीक्षा को सिलेबस जल्द तय, क्लास वन से लेकर पाँचवीं, छठी से आठवीं, नौवीं से दसवीं और ग्यारहवीं से बारहवीं के होंगे अलग अलग सिलेबस। जी हाँ, चारों खंडों में सिलेबस अलग अलग बांटा जाएगा। शिक्षक नियुक्ति को शुरू हुई रोस्टर क्लियरेंस की प्रक्रिया, इसका भी अपडेट देंगे। कहेंगे बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी ऐसे हैं जो बिना सिलेबस के कैसे तैयारी करें ये सोच रहे हैं, क्योंकि उनके पास सिलेबस है ही नहीं तो पढ़ाई कैसे करें। पूरा अपडेट इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, तो चलिए इस वीडियो को विस्तार से देखते हैं। ये खबर पटना से छप के आ रही है और आज के न्यूज़ में इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। जो लोग चैनल पर नए जुड़े हैं एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि पल पल का अपडेट आप लोग को मिलता रहे। और जो लोग Telegram Group Join नहीं किए हैं एक बार Telegram Group भी ज्वाइन जरूर कर लीजिए। राज्य में शिक्षकों की बहाली के लिए बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा ली जाने वाली लिखित परीक्षा के लिए सिलेबस जल्द तय होगा। सिलेबस तय करने की प्रक्रिया अंतिम दौर में है, यानी कि कहने का मतलब ये है कि आपको 10 तारीख से पहले या 10 तारीख के आसपास आपको नया सिलेबस देखने को मिल सकता है बिहार प्रारंभिक शिक्षक बहाली को लेकर। यह तय माना जा रहा है कि प्रारंभिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए होने वाली लिखित परीक्षा के सिलेबस अलग-अलग होंगे। जी हाँ, जितने भी क्लास वन से फाइव, सिक्स टू एट, नौ से दस और ग्यारह से बारहवीं चारों के लिखित परीक्षा का सिलेबस अलग-अलग होगा। चूँकि माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक कक्षाओं में शिक्षकों की विषयवार नियुक्ति होनी है, इसलिए दोनों ही कक्षाओं के लिए हर विषय के सिलेबस भी अलग-अलग होने के आसार हैं। रही बात प्रारंभिक शिक्षकों की नियुक्ति के लिए होने वाली लिखित परीक्षा के सिलेबस की, तो प्रारंभिक में यानी कि क्लास वन से पाँचवीं तथा सिक्स टू एटवीं कक्षा के शिक्षक होते हैं। ऐसे में जाहिर सी बात है कि क्लास वन से पाँचवीं और सिक्स से आठवीं कक्षा के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए होने वाली परीक्षा के लिए भी अलग-अलग सिलेबस तो होंगे ही। छठी से आठवीं कक्षा के लिए भाषा, विज्ञान, गणित तथा सामाजिक विज्ञान विषयों के भी सिलेबस अलग-अलग होने के आसार हैं।
क्लास वन से फाइववीं कक्षा, सिक्स से आठवीं कक्षा, नौवीं से दसवीं कक्षा, माध्यमिक तथा ग्यारहवीं से बारहवीं कक्षा के शिक्षकों की नियुक्ति के लिए होने वाली लिखित परीक्षा के सिलेबस भले ही अलग अलग होंगे, लेकिन इन चारों कोटि के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में सवाल ऑब्जेक्टिव ही पूछे जाएंगे। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो ऑब्जेक्टिव में ही होंगे। एक क्वेश्चन होगा, अब ये नहीं क्लियर कर पाए हैं कि चार ऑब्जेक्टिव होंगे या पांच ऑब्जेक्टिव होंगे, क्योंकि BPSC में अधिकांश में पाँच पाँच रहता है। जैसे प्रधान शिक्षक में, प्रधान अध्यापक बहाली में पांच ऑप्शन दिए गए हैं एक क्वेश्चन के। खास बात यह है कि चारों कोटि के शिक्षक नियुक्ति परीक्षा में निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, यानी कि आप तुक्का आराम से लगा सकते हैं क्योंकि उसमें आपको निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। बिहार लोक सेवा आयोग की लिखित परीक्षा के आधार पर शिक्षकों की नियुक्ति के लिए एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस पदों के सृजन के प्रस्ताव पर कैबिनेट की मुहर मंगलवार को ही लग चुकी है। अब शिक्षकों के सभी पदों को जिलों में आवश्यकता के अनुसार बांटकर रोस्टर क्लियरेंस के लिए भेजे जाने हैं। जी हाँ, सीट तो आ गया है, अब उसको रोस्टर बनाना है, रोस्टर क्लियरेंस करना है, जो कि जिलों से आएगा। जिलों से आने के बाद विभाग के पास जाएगा और विभाग फिर BPSC को भेज दिया जाएगा। जिलों से आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस के बाद विज्ञापन बिहार लोक सेवा आयोग को भेजी जानी है। मई माह में विज्ञापन प्रकाशित होने की पूरी संभावना है। आपको याद दिला दूं कि एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस पदों में क्लास वन से पाँचवीं कक्षा तक के लिए पचासी हजार चार सौ सतहत्तर, छठी से आठवीं कक्षा के लिए एक हज़ार सात सौ पैंतालीस, नौवीं से दसवीं कक्षा तक के लिए तैंतीस हज़ार एक सौ छियासी तथा ग्यारहवीं से बारहवीं कक्षा तक के लिए सत्तावन हज़ार छः सौ अड़सठ के पद हैं। वहीं नौवीं से दसवीं यानी कि माध्यमिक कक्षा के लिए अंग्रेजी, हिंदी, विज्ञान, गणित तथा सामाजिक विज्ञान जैसे महत्वपूर्ण प्रत्येक विषय के लिए पाँच हज़ार चार सौ पच्चीस पदों सहित कुल सत्ताईस हज़ार एक सौ पच्चीस पद हैं। इसी प्रकार द्वितीय भारतीय भाषा के लिए तीन हज़ार एक सौ इक्यानवे पद हैं। द्वितीय भारतीय भाषा उर्दू, फारसी एवं अरबी विषयों के लिए क्रमशः इक्कीस सौ, तीन सौ एवं दो सौ पद हैं। माध्यमिक विद्यालयों में विशेष शिक्षक के लिए दो सौ सत्तर पदों का सृजन किया गया है। इसी प्रकार ग्यारहवीं से बारहवीं कक्षा यानी कि उच्च माध्यमिक के लिए विज्ञान संकाय में पंद्रह हज़ार आठ सौ नवासी पद, जिसमें सर्वाधिक जीव विज्ञान के पाँच हज़ार चार सौ इक्कीस पद हैं, रसायन में चार हज़ार सात सौ निन्यानवे, गणित में दो हज़ार छः सौ सैंतालीस तथा भौतिकी में तीन हज़ार बाईस पद यानी कि सीटें हैं। कला संकाय में उन्नीस हज़ार सात सौ उनचास पद, जिसमें सर्वाधिक इतिहास विषय के पाँच हज़ार आठ सौ सत्तर पद, राजनीति शास्त्र में पाँच हज़ार तीन सौ चौवन, संगीत में दो हज़ार तैंतालीस, मनोविज्ञान में दो हज़ार पंद्रह, समाजशास्त्र में एक हज़ार चार सौ चौंतीस, गृह विज्ञान में एक हज़ार दो सौ पचहत्तर, भूगोल में एक हज़ार तैंतीस तथा अर्थशास्त्र में पाँच सौ तेरह पद हैं। वाणिज्य संकाय में दो हज़ार नौ सौ सोलह पदों में बिजनेस स्टडीज़ के सर्वाधिक एक हज़ार तीन सौ अट्ठाईस पद हैं। भाषा एवं अन्य संकाय में उन्नीस हज़ार चौंसठ पद हैं, जिसमें कंप्यूटर शिक्षक के आठ हज़ार तीन सौ पंचानवे, अंग्रेजी भाषा के तीन हज़ार चार सौ अड़सठ, हिंदी भाषा के तीन हज़ार उनासी, उर्दू के एक हज़ार छः सौ चौरासी, फारसी के तीन सौ पाँच, अरबी के दो सौ, एन आर बी के सात सौ पंद्रह तथा संस्कृत के एक हज़ार एक सौ एक हज़ार इकतीस पद हैं। तो ये हमने सीटों की संख्या और सिलेबस को लेकर बताया। अब देखिए यहाँ पे शिक्षक नियुक्ति को शुरू हुई रोस्टर क्लियरेंस की प्रक्रिया, ये जान लीजिए। राज्य में कक्षा एक से बारह तक के एक लाख अठहत्तर हजार छब्बीस पदों को आरक्षण रोस्टर क्लियरेंस कराने के लिए गुरुवार को देर शाम तक <clears throat> जिलों को रिक्ति भेज दी गई है। इस माह के अंत तक BPSC से वैकेंसी जारी हो जाएगी। अगस्त के अंत तक परीक्षा की संभावना है। इस साल के अंत तक चयनित अभ्यर्थियों को स्कूलों में ज्वाइनिंग मिल जाएगी। कक्षा एक से पाँच तक पचासी हज़ार दो सौ बाईस पद, जबकि कक्षा छः से आठ तक मात्र एक हज़ार सात सौ पैंतालीस पद ही हैं। कक्षा छः से आठ तक लगभग पैंतीस हज़ार पद कक्षा एक से पाँच तक के शिक्षकों को प्रोन्नति से भरने के लिए रखा गया है। <clears throat> Panchayat और <clears throat> नगर निकायों के भी कक्षा एक से पाँच तक के स्नातक शिक्षकों को प्रोन्नति से इन पदों पर आने का मौका मिलेगा। दरअसल 2007 से जब से पंचायत और नगर निकायों के माध्यम से शिक्षकों की बहाली हुई है, सभी पदों पर सीधी नियुक्ति की गई। माध्यमिक स्कूलों में कक्षा नौ से दस के लिए तैंतीस हज़ार एक सौ छियासी पद और उच्च माध्यमिक स्कूलों में यानी कक्षा ग्यारह से बारह के लिए सत्तावन हज़ार छः सौ अड़सठ पद स्वीकृत किए गए हैं। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इसी तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी हम आपको रूबरू जरूर कराएंगे। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और ऐसे ही वीडियो न्यूज पाने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।